नमस्कार, जय जगन्नाथ। आज से लगभग 500 साल पहले उड़ीसा के पांच महान संतों ने लिखे थे भविष्य मालिका। एक समय ऐसा था भविष्य मालिका केवल ही केवल उड़ीसा के स्तर पर था, वो भी जो आज के डेट में पोथी है और उड़ीसा में जो लुप्त गुफाएं हैं उसके अंदर छुपा हुआ था। लेकिन आज समय बदल चुका है। मालिका यानी भविष्य मालिका केवल उड़ीसा स्तर पर ही नहीं, राष्ट्रीय स्तर पर पहुंच चुका है तथा विश्व पटल पर भी पहुंच चुका है। आखिरकार भविष्य मालिका में क्या लिखा है, जो लिखा है उसमें से कितनी बातें वो सच साबित हो चुके हैं। मेरे हाथ में है एक लिस्ट, लिस्ट पर एक नज़र डालते हैं। और मालिका में यह भी लिखा है, घर में बड़ों को जो है कोई नहीं मानेगा, सम्मान नहीं देगा, जो छोटे हैं उनको भी कोई आदर नहीं करेगा, जो हमारे गुरुजी हैं गुरुजी को भी हम सम्मान नहीं करेंगे। ये सब बिल्कुल कैजुअल मोड में आ जाएगा, चल छोड़ो यार। इसके साथ साथ ये भी लिखा है कि 2030 तक पूर्व उड़ीसा पानी में डूब जाएगा, 2030 तक। और ये देखिए, बिल्कुल नासा के रिपोर्ट भी यही कह रहा है कि उनका जो सैटेलाइट, उनसे जो उनका जो सूचना मिला, ये वो बात बोल रहे थे कि 2050 तक होगा। फिर दो महीने के बाद उन्होंने अपने जो research है, जो रिपोर्ट है, उसको करेक्शन किए, उन्होंने बोले 2030 तक ये होगा। फिर इसके बाद दो महीने के बाद उन्होंने फिर से करेक्शन किए, वो बोल रहे हैं कि 2029 तक उड़ीसा के जो पूर्वी हिस्सा है वो हमेशा के लिए समंदर में डूब जाएगा। और मालिका में भी यही लिखा है कि उड़ीसा के जो सात कोस्टल डिस्ट्रिक्ट हैं जो समंदर के किनारे में हैं, वो हमेशा के लिए लुप्त हो जाएगा, डूब जाएगा। यह हम मान सकते हैं कि अभी का जो सात राज्य हैं लगभग बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केंद्रापड़ा, जगतसिंहपुर, गंजाम, पुरी, ऐसा ऐसा है जो सात जिले हैं और वो जो है हमेशा के लिए डूब जाएगा। फिर से टूटेगा दलाई घाई और 2072 का झलक एक बार फिर देखेगा उड़ीसा। तो यहाँ पर एक जगह है दलाई घाई। दलाई घाई जो है वो जगत सिंह जिला में है और वहाँ पर 1972 में एक बहुत बड़ा बच्चा जो बाढ़ आया था, जो तबाही मचाने वाली बाढ़ आया था, वो बांध टूट गया था। जब वो बांध टूटता है तब बहुत नुकसान होता है। तो ये भी दलाई घाई के बारे में जो है वो मालिका में लिखा गया है। क्या लिखा गया है एक पंक्ति आप सुन लीजिए, उड़िया में मैं पहले बोलता हूँ, इसके बाद में हिंदी में उसका भाषांतर करूँगा। ये लिखा है कि गुपत दଳେଇ ଘାଇ ଉଛୁଳି ପଡ଼ିବ, ଗୁପ୍ତେ ଗୁପ୍ତେ ଜଳସ୍ତର ପାତାଳ ଗମିବ, ସେହି ସମୟରେ ରାମ ଜାଣିଥା ଯେ ପୁଣି ବାଇଶ ପାହାଚ ଯାଏ ଲାଗିଯିବ ପାଣି। ये लिखा है कि जब वहाँ पे हीराकुद बांध टूटेगा और यहाँ पे सुनामी का लहर आ जाएगा, वो जाके मिलेंगे कहाँ पे, पंचसखा, मतलब जो धानकुद, और धानकुद के बिल्कुल बगल में है दलई घाई। तो वहाँ जब दलई घाई का बांध टूटेगा उसी समय शायद ये जो मालिका में लिखा गया है जो।
बोला घड़ियाल है या चीतल मछली है, उनका भी मेल वहीं पे होगा। तो ये सब चीज़ें लिखा गया है। और क्या-क्या लिखा गया है मेरे पास है लंबा लिस्ट, डालते हैं नज़र। कोरोना के बाद सामने आएगा चौंसठ प्रकार की महामारी, ये भी लिखा है मालिका में। एक कोरोना जो है मतलब समग्र विश्व में जो मौत का तांडव रचा, अब मालिका ये भी प्रमाण दे रहा है कि कोरोना एक ही तो था, इसी के साथ साथ इसके बाद ऐसे उससे कई गुना खतरनाक, कई गुना भयंकर महामारी जो है वो आएगा। और ये भी साथ साथ प्रमाण दे रहा है कि कोरोना के बाद ऐसी बीमारी आएंगे जिसमें तीन मिनट के चलते लोगों की जान जा सकती है। मतलब समय नहीं मिलेगा हमें, मतलब मरीज़ को हम जो मेडिकल लेके जाते हैं, हॉस्पिटल लेके जाते हैं, समय नहीं मिलेगा। तीन मिनट के अंदर लोगों की मौत हो सकता है। ये सब चीज़ें हम आपको डराने के लिए नहीं कह रहे हैं, जबकि मालिका हमेशा समाज को एक सचेतन का वार्ता दिया है और वो संदेश आप तक हम पहुंचाने के लिए छोटा सा प्रयास कर रहा है हमारे ये चैनल। डालते हैं नज़र और क्या-क्या लिखा है इस लिस्ट में। महाभारत का एक प्रहर का युद्ध भी बाकी है, मालिका में लिखा गया है। बाकी है महाभारत की एक प्रहर का युद्ध। इसके साथ साथ ये भी लिखा है काम करना बंद कर देगा वैज्ञानिक यंत्र, मतलब वैज्ञानिक यंत्र जो है वो भी काम करना बंद कर देगा, ऐसा भी समय आ रहा है। अब मतलब हम तो देख रहे हैं कि हमारे चारों ओर जो हैं वो तो यंत्र ही यंत्र हैं। जब वो काम करना बंद करेगा तो सोचिए लाइफ कितना जो है मतलब प्रॉब्लम आ, आ जाएगा, मतलब जो हमारा जो जन समाज है वो कितने प्रॉब्लम फेस करेंगे। इसके साथ साथ ये भी लिखा है कि आने वाले दिनों में दिखेगा अन्न की तंगी, मतलब अन्न की समस्या जो है वो दिखेगा, सस्ती समस्या, मतलब किसान जो है पहले उनके ऊपर प्रहार होगा और खेती जो है मतलब जितना रिटर्न देता है, जितना फसल उगाते हैं वो हमें नहीं मिलेगा, आगे चल के तंगी आएगी। ये भी लिखा है लोग नहीं करेंगे अपने पितों का श्राद्ध, मतलब ये तो माना जाता है हिंदू हिंदू धर्म में पितों का हम श्राद्ध देते हैं, सभी धर्म में अलग अलग होता है, लेकिन आगे चल के ये भी बंद हो जाएगा। लोग बोलेंगे चल छोड़ो, इसका कोई ज़रूरत ही नहीं है। आगे चल के ऐसे भी समय आ रहा है। इसके साथ साथ ये भी लिखा है कि श्री क्षेत्र को छोड़कर महाप्रभु श्री जगन्नाथ छतिया बट में विराजमान होंगे। तो कटक में ही एक जगह है, उसका नाम है छतिया बट, बिल्कुल मेन रोड के साइड में है, जो कनेक्ट करता है एन एच सिक्सटीन, एन एच सोलह, उसके बिल्कुल बगल में है एक जगह है, उसका नाम है छतिया। छतिया बट जो है छतिया धाम हम कहते हैं। श्री क्षेत्र छोड़कर महाप्रभु श्री जगन्नाथ छतिया में विराजमान होंगे। मालिका में यह भी लिखा है बिना द्वार वाले पारेश्वर मंदिर के खुलेंगे द्वार।
पारेश्वर मंदिर वो है पारादीप, उड़ीसा में एक बहुत बड़ा एक एक पोर्ट है, बंदर है, उसका नाम है पारादीप। तो पारादीप के बगल में ही है, पोर्ट के बगल में ही है एक मंदिर, उसका नाम है पारेश्वर मंदिर, जिसको चारों ओर कोई द्वार नहीं है, सब बंद है। वो खुलेगा, एक समय आएगा वो कली जी के अंतिम कालखंड में जब प्रलय लीला चल रहा होगा उसी समय उसका द्वार खुलेगा। उसको हम कहते हैं पारेश्वर अमुहा देउल, अमुहा मंदिर हम कहते हैं। और साथ साथ ये भी लिखा है पारादीप के उदयबट बनेगी कल की लीला की साक्षी। पारादीप में और भी एक मालिका वर्णित स्थान है, उसका नाम है उदयबट। उदयबट पर हम वीडियो बना भी चुके हैं, आगे चल के वहाँ पे हम जाएंगे, उनके जो महंत हैं उनसे भी हम बात करेंगे। उदयबट जो है बिल्कुल एक क्रूशियल पॉइंट है कल की लीला के दौरान, तो वहाँ पे भी जो कल की लीला की साक्षी बनेगा वो उदयबट, जो उड़ीसा के जगत सिंहपुर ज़िले के पारादीप पर स्थित है। और आगे चल के ये भी लिखा है गंगा से लेकर गोदावरी तक रक्त की नदी बहेगी। तो ऐसा मतलब भयंकर युद्ध होगा, गंगा से लेकर गोदावरी तक भयंकर युद्ध होगा। भगवान की पूजा हमेशा के लिए बंद हो जाएगी, कोई भगवान पर विश्वास नहीं करेगा, ईश्वर की पूजा जो है हमेशा के लिए बंद हो जाएगा, ऐसा भी समय आ रहा है। ये भी लिखा है कि एक बार फिर उड़ीसा देखेगा 1999 जैसा महाचक्रवात तूफान का एक झलक। 1999 का वो तूफान जो मुझे भी याद है, लगभग 350 से ज़्यादा था प्रति घंटा उसका रफ्तार, बिल्कुल तबाही मचा दिया था उड़ीसा में। मौत के आंकड़ा गवर्नमेंट के पास भी नहीं है, कितने लोग इसमें मरे गवर्नमेंट के पास भी उसका डाटा नहीं है। और मतलब बिजली का जो है मुझे याद है 8 महीने के बाद वहाँ पे बिजली आया, इतना भयंकर तबाही था 1999 का वो सुपर साइक्लोन चक्रवात तूफान। और फिर से मालिका प्रमाण दे रहा है कि एक बार फिर उड़ीसा देखेगा ऐसा ही 1999 जैसा चक्रवाती तूफान सुपर साइक्लोन। देखिए ये भी इसमें सामने आ रहा है कि आसमान में अजीब आवाज़ गूंजेगा। कई बार हम उसको भैरवी का डाक भी मानेंगे, लेकिन वो भैरवी का डाक नहीं होगा, अजीब आवाज़ ही गूंजेगा, लोग डर जाएंगे। और आगे चलकर लोग जो है व्रत उपवास नहीं करेंगे, ब्राह्मण दूसरे जात में शादी करेंगे, ये सब चीज़ें वहाँ पे लिखा गया है। दिल्ली के आसन पर विराजमान होंगे स्वयं बलभद्र महाप्रभु। तो दिल्ली जो है वहाँ पे स्वयं विराजमान होंगे, शासन करेंगे महाप्रभु स्वयं बलभद्र जी। संबल गांव में स्वयं कल्कि महाप्रभु जन्म लेंगे। संबल गांव यानी मतलब अगर हम देखेंगे तो भारत में भी कई सारे संबल के गांव हैं, जो जगह है उसका नाम है संबल है, गांव भी है, शहर भी है और जिला के नाम भी संबल है। तो ये कौन से संबल, मतलब मालिका के कुछ लोग तो कहते हैं कि यहाँ पर एक जगह है उड़ीसा में एक डिस्ट्रिक्ट है जाजपुर, जहाँ लिखा है कि जाजनगर, जाजनगर यानी जाजपुर, तो वहाँ पे भी एक संबल गांव है, मतलब इसी का इंडिकेशन इंडिकेशन जा रहा है। कल्कि भगवान जी को पहचानने के लिए कौन सा कौन सा संकेत देखने को मिलेगा, ये भी मालिका में लिखा है।
जब भक्त हैं वो समझ पाएंगे, जब महाप्रभु आएंगे तो उनके शरीर में क्या-क्या संकेत होगा, तब हम मानेंगे कि ये कल्कि महाप्रभु हैं। ऐसा योग भी आ रहा है। और ये भी लिखा है कि अखंड भारत का सपना पूरा होगा। जो भारत कभी अखंड था, हम उसको अखंड भारत कहलाते थे, बाद में इसको टुकड़े टुकड़े हो गए, एक बार फिर से अखंड भारत का सपना भी साकार होगा। ये भी लिखा है पूरे विश्व में जो है सनातन धर्म का ध्वजा वो लहराएगा। और ये भी लिखा है कि विश्व की 111 देश सनातन धर्म और मालिका को मान्यता देंगे। मालिका में ये साफ साफ लिखा है, कई बार लिखा है कि पांच महासंतों ने ये कई बार उनके ग्रंथों में इसको स्थान दिए हैं कि विश्व के जितने भी सारे देश हैं, अंत में 111 देश जो है वो सनातन धर्म को मानेंगे और मालिका को भी मान्यता देंगे। और शायद इसका शुरुआत हो भी चुका है। और मालिका में ये भी लिखा है कि 16 मंडल के जो 20 लाख भक्त हैं वो भी इकट्ठे होंगे। 16 मंडल के बारे में लिखा है, जैसे आद्य मंडल जो है माँ सरला मंडल, माँ बिरजा मंडल, माँ बिमला मंडल, माँ मंगला मंडल, समलई मंडल, हिंगुला मंडल, गौरी मंडल, ऐसे ऐसे करके कटक चंडी मंडल, ऐसे ऐसे करके 16 मंडल हैं। 16 मंडल के अंदर 20 लाख भक्तों का एकत्रीकरण होगा, ये मालिका में लिखा है। और ये भी लिखा है कि दुनिया के नक्शे से हमेशा के लिए मिट जाएगा चाइना, अपने ही चक्रव्यूह में फंसेगा पाकिस्तान और विलय होगा हिंदुस्तान के साथ। तो मतलब पाकिस्तान जो है, जो चक्रव्यूह रचेगा भारत को कुछ नुकसान पहुंचाने के लिए, अपने ही चक्रव्यूह में पाकिस्तान खुद फंसेगा और एक समय ऐसा भी आएगा वो भारत में ही विलय होगा, भारत में पाकिस्तान का संपूर्ण विलय होगा। और देखिए ये भी लिखा है कि बरगद का वो जड़ छुएगा अच्युतानंद की गादी और वहाँ मिलेगा युग परिवर्तन का बड़ा संकेत। तो अच्युतानंद की जो जो गादी है वो नेमाड़ में है, कटक जिला के अधीन में है वो निमाड़। नेमाड़ जो है संत Achyutânanda Das जी की वो साधना पीठ है, वहाँ पे जो पवित्र बरगद का वो पेड़ है उसका जो शाखा है, जो उसका जो जड़ है, जब वो अच्युतानंद गादी छुएगा तब जो है युग परिवर्तन का बड़ा संकेत वहाँ मिलेगा। तो अंत में ये भी लिखा है, क्या समय निकट है और कलयुग का अंत निश्चित है। तो फिर ये जितने भी सारे संकेत है, जितने भी सारे घटना है, कई बार ये घटना घट चुके हैं और आने वाले समय में भी ये सब घटना घटित होगा। तब हमें मानना पड़ेगा कि अब युग परिवर्तन का समय आ चुका है, कलयुग का अंत जो है निश्चित है। कैसा लगा आज का ये वीडियो? comment बॉक्स में आप लिखिए, आप कहाँ से ये वीडियो को देख रहे हैं वो भी लिखिए, और मालिका में और क्या-क्या चीज़ें लिखा गया है जो आप उसके बारे में जानना चाहते हैं आप वो सब भी लिखिए। तो समय साक्षी है, देखते हैं आगे चल के क्या कुछ होता है। मिलते हैं अगले एपिसोड में। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा।